तारक मैता का उल्टा चश्मा फेम अक्टर घंशाम नायक, जिन्ने नटु काका कहा जाता है उस टीवी शो में, जो किरदार वो पले कर रहे हैं. हम आपको बताते हैं कि घंशाम नायक जो हैं उनके फैंस के लिए बुरी खबर जो की सामने निकल कर आई थी कि घंशाम नायक जो हैं वो कैंसर से जूझ रहे हैं और उनकी कीमो थेरेपी चली है उनका इलाज चला है और जिसके चलते अब वो कह रहे हैं कि वो ठीक हैं और फि के लिए बुरी खबर है लेकिन वो काफी positive है उन्होंने अपनी बिमारी पर कहा है कि मैं 100 साल तक जीऊंगा और मैं अभी कहीं नहीं जा रहा और उन्होंने ये भी बताया कि वो काभी positive हैं अपनी life में उन्होंने negativity कभी भी अपनी life में नहीं रखी है वो अपनी आखरी सांस त जिनके कुछ achievements के बारे में कि आखिरकार पाई पाई को महताश थे घंशाम नायक लेकिन आज की date में लाख रुपे वो कमाते हैं हम आपको बताते हैं कि 57 साल के career में किस तरह से घंशाम नायक जो है उन्होंने अपने career जो बनाया और किस तरह से उन्होंने कितने filmों में काम क करते थे और तब उन्हें 11 रुपे बतौर फीस मिलती थी उसके बाद उन्होंने लगबख कई Hindu film में काम किया और गुजराती और Hindi film में मिला कर 200 streaming में उन्होंने काम किया है साड़े 30 सТ Indian Hindi Serials में उन्होंने काम किया है 100 गुजराती Serials में उन्होंने अपना अभिने किया है आपको बदाते हैं कि आखिरकार घंचाम नायक जी जो है इन्हें कितनी फीस मिलती है तारक महता का उल्टा चश्मा टीवी शो से आपको बदा दें कि एक रिबोर्ट के मताबिक इनकी जो फीस है वो 30,000 रुपे है पर एपिसोड यह पर एपिसोड के घंचाम नायक जी 30,000 र रहे हैं अब यह कहना है कि अभी तो काम शुरू किया और काम करना है काम करते जाना है काम करते करते ही इन्हों ने बोला है कि यह दुनिया को छोड़ देंगे और 11 रुपे से सफर शुरू किया था आज की डेट में लाखोर रुपे यह कमाते हैं क्या के ना शाहते हैं आप गंशाम नायक जी की इस अचीमन्ट के बारे में हमें कमेंट सेक्शन में बताएं चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी अपडेट्स के लिए